Hi, this is Amit. The topic is normal form. Previous video में हम दो नॉर्मल फॉर्म्स पहले कर चुके हैं। The one is first NF and two NF. इस वीडियो में हम करेंगे 3NF and BCNF. 3NF के लिए सबसे पहली कंडीशन यही है कि उसको 2NF में होना चाहिए। जितने भी हम इंक्रीजिंग उस ऑर्डर में चलेंगे तो सबसे पहले जो प्रीवियस NF है उसमें होना ज़रूरी है रिलेशंस को। तो 3NF हम कर रहे हैं। 3NF एक बहुत ही ईजी एक्सप्लेनेशन से करेंगे, आपको बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होगी समझने में। तीन कंडीशंस होती है यहाँ पर, आप प्रीवियस वीडियो चेक कीजिएगा पहले, इस वीडियो को फॉलो करने से पहले। तीन कंडीशन होती है। अगर किसी रिलेशन में कोई फंक्शनल डिपेंडेंसी दी गई है x गोज टू ए, तो इसको ट्रिवियल होना चाहिए। सबसे पहली कंडीशन यही है। अगर आप ट्रिवियल फंक्शनल डिपेंडेंसी हम बता चुके हैं प्रीवियस वीडियो में, आपको चेक करनी पड़ेगी। सो, अगर आप 3NF के लिए चेक कर रहे हैं किसी रिलेशन में तो उसकी फंक्शनल डिपेंडेंसी, हर एक फंक्शनल डिपेंडेंसी को चेक करेंगे कि वो इन तीनों में से कोई भी कंडीशन को सेटिस्फाई करती है या नहीं। तो सबसे पहली कंडीशन क्या है कि अगर कोई हमें ऐसी कोई फंक्शनल डिपेंडेंसी दिया हुआ है तो हम चेक करेंगे कि क्या वो ट्रिवियल फंक्शन डिपेंडेंसी है या नहीं। सबसे पहली कंडीशन ये है। ट्रिवियल का मतलब है कि ये जो यहाँ पर ए है, यहाँ पर कोई सेट हो सकता है, क्या ए यहाँ पर सबसेट है एक्स का, तो वही हमारी क्या होगी, trivial function dependency. 3NF के लिए सिर्फ एक कंडीशन ट्रू होनी चाहिए इन तीनों में से कोई भी एक, ये नहीं कि सिर्फ तीनों के तीनों। तो और हम यहाँ पर लगा देते हैं। सेकंड कंडीशन क्या है, x is a super key. यहाँ पर जो डिटर्मिनेंट रहेगा उसको सुपर की होना चाहिए। सुपर की हम चेक कर चुके हैं, क्लोजर से हम क्लोजर ऑफ एट्रीब्यूट से हम चेक कर सकते हैं कि क्या कोई एट्रीब्यूट सुपर की है, है नहीं। अगर उसके क्लोजर में रिलेशन के जितने जितने भी एट्रीब्यूट्स हैं वो सभी उसके क्लोजर में आ जाते हैं, देन हम कहेंगे कि वो एट्रीब्यूट हमारा सुपर की रहेगा। थर्ड कंडीशन क्या है, A is a prime attribute. A is a prime attribute. Prime and non prime हम आपको बता चुके हैं। प्राइम एट्रीब्यूट वो होता है जो किसी Candidate की में पार्टिसिपेट करता है। मैंने कहा की सेट भी हो सकता है और सिंगल एट्रीब्यूट भी हो सकता है। अगर वो सेट ऑफ एट्रीब्यूट्स है देन उनमें से उनमें से जितने भी एट्रीब्यूट्स रहेंगे वो सभी के सभी प्राइम्स होंगे, and other than candidate key जितने भी एट्रीब्यूट बच गए वो सारे नॉन प्राइम्स में आएंगे। तो जो ए है हमारा जो डिपेंडेंट है उसको या तो वो क्या हो, एक्स हमारा सुपर की हो। थर्ड कंडीशन क्या हो सकता है, अगर वो एक्स सुपर की नहीं है तो हमारा ए को क्या होना चाहिए, प्राइम एट्रीब्यूट होना चाहिए, यानी कि वो किसी की में पार्टिसिपेट करना ही चाहिए। की का मतलब है यहाँ से Candidate की। तो तीनों कंडीशन बहुत ही ईजी कंडीशन है। अगर आप चाहते हो कि 3NF में मैं चेक करूँ कि कोई फंक्शनल डिपेंडेंसी एग्जिस्ट कर रही है नहीं, तो उसके लिए सबसे पहले क्या है, आप कहाँ चेक करोगे, X goes to A is a trivial functional dependency. अगर ट्रिवियल का मतलब आपको बता देता हूँ, मान लीजिए कि A goes to B, A B goes to B, ये फंक्शनल डिपेंडेंसी एग्जिस्ट कर रही है, तो यहाँ ये हमारा एक्स हो गया, A B is X and B हमारा ए। तो यहाँ पर हम देख पा रहे हैं B is a subset of B, तो ये यहाँ पर ट्रिवियल फंक्शनल डिपेंडेंसी है। अगर ऐसा हुआ तो आगे हमें कोई चेक करने की ज़रूरत ही नहीं है, वो फंक्शनल डिपेंडेंसी हमारी 3NF में होगी। अगर मान लीजिए कि ये कंडीशन, या ये भी नहीं है कि आप सीक्वेंस वाइज चेक करोगे, नहीं, कोई भी चेक कर सकते हो। इनमें से पहले आपको कोई भी फंक्शनल डिपेंडेंसी मिल गई, कोई भी कंडीशन सेटिस्फाई होगी, तो उस फंक्शनल डिपेंडेंसी को आप वहीं लीव करोगे और कंसिडर कर लोगे कि वो 3NF में है। X is a super key, यहाँ पर ए बी का अगर हम एट्रीब्यूट निकालेंगे, क्लोजर एट्रीब्यूट निकालेंगे, तो इसके क्लोजर में जितने भी रिलेशन के एट्रीब्यूट्स हैं वो सभी आने ही चाहिए। और A is a prime key attribute. अगर बी, मान लीजिए कि अगर ए बी हमारा Candidate की है मिलकर, तो बी हमारा यहाँ पर क्या हो गया, प्राइम एट्रीब्यूट्स, तो A is a prime attribute. अब हम देखते हैं bcnf, बिल्कुल ही ईजी है 3NF and end of BCNF। देखो मैं बिल्कुल कुछ भी नहीं कर रहा, सिर्फ आपको 3NF ही करना है, अपने आप हो जाएगा bcnf, बिल्कुल ईजी है। ओके, मैं क्या कर रहा हूँ, सिर्फ एक चेंज कर रहा हूँ, ठीक है, यही हमारा bcnf है। जैसे जैसे हम normalform में उसकी डिग्री इंक्रीज़ करते जाते हैं, रेस्ट्रिक्शन बढ़ती जाती है। तो 3NF में हमारे पास तीन कंडीशन थी कि उन तीन कंडीशन में से अगर कोई भी एक कंडीशन ट्रू हो जाती है तो हम कहेंगे कि वो 3NF में। bcnf क्या है, उसका रेस्ट्रिक्शन वर्जन है, स्ट्रिक्ट वर्जन है। उसमें वो कहेगा कि ये नो, मैं तीन कंडीशन नहीं, मैं सिर्फ दो कंडीशन पे ही सेटिस्फाई करूँगा। तो ये इसकी दो कंडीशन है। थर्ड कंडीशन ध्यान रखना, जो नहीं लेना है वो कौन, कौन सी कंडीशन है, A is a prime attribute. बाकी दो कंडीशन हम सेम के सेम चेक करेंगे। जैसे कोई आपको फंक्शनल डिपेंडेंसी दिया हुआ है, अगर आप, अगर ये कंडीशन सेटिस्फाई कर गई वो 3NF में होगा, साथ साथ में bcnf में भी होगा। ये अगर कंडीशन सेटिस्फाई कर गई तो वो 3NF में भी होगा, साथ में B S N F, B C N F में भी होगा। अगर वो थर्ड कंडीशन यहाँ पर सेटिस्फाई कर जाती है then वो bcnf में नहीं बल्कि वो 3NF में होगा। ये कन-, ये थी हमारे बिल्कुल सिंपल normalform की कंडीशन। जो कंसेप्ट हमारा कहाँ पर क्लियर होगा, जब हम एग्जाम्पल करेंगे। तो हम करते हैं एग्जाम्पल। बिल्कुल शॉर्ट वीडियो है, शॉर्ट lecture है, सिर्फ मेन चीज़ आपका बेस, बेस बनेगा जो मैंने प्रीवियस वीडियो अपलोड की है उसको आप देखें। उसके बाद सारी नॉर्मल फॉर्म्स ऐसे ही रहेंगे, बिल्कुल सिंपल। तो एक क्वेश्चन लिखते हैं, हमारे पास एक रिलेशन दिया हुआ है ए बी सी डी, बिल्कुल सिंपल फंक्शनल डिपेंडेंसी हमें दिया हुआ है, A B goes to C D, C A D B, हमें बताना है कि ये 3NF है या BCNF है। तो इसके लिए हमने क्या देखा था, 3NF के लिए हमारे पास तीन कंडीशन थी, तीनों में से कोई भी एक ट्रू हो जाए तो हम कहेंगे कि बी, वो 3NF है। BCNF कह रहा था कि दो कंडीशन ट्रू हो जाए तो मैं सेटिस्फाई हूँ, यानी कि वो रिलेशन BCNF में होगी। तो आपको, आपको जो डेफिनेशन है वो आपको लिख लेनी चाहिए थी कंडीशंस के लिए, हम उसी को फॉलो करेंगे। तो हम, हमने किसके ऊपर कहा था, एक्स गोज टू ए, या तो हमारा क्या हो, ये ट्रिवियल हो, या फिर एक्स हमारा सुपर की हो, या फिर ए हमारा प्राइम हो। ये तीन थी 3NF के लिए। लास्ट क्या कह रहा था वो, ए प्राइम हो, ये कंडीशन हम नहीं ले रहे थे BCNF में। हम चेक करेंगे वन बाय वन। देखो यहाँ पर हमें क्या ज़रूरत पड़ रही है, एक तो ट्रिवियल की, ट्रिवियल हम निकाल लेंगे, फिर पड़ रही है ज़रूरत किसकी, एक्स is a super की, तो सुपर की भी निकालनी पड़ेगी। और एक लास्ट में क्या कह रहा है, A is a prime. Prime हम तभी बता पाएंगे जब हम Candidate की निकालेंगे। तो Candidate की निकालना भी मैंने आपको बताया हुआ, बिल्कुल सिंपल है, तीन कॉलम बनाएंगे, बिल्कुल ईजी है। यहाँ से चेक करेंगे, जो एट्रीब्यूट लेफ्ट और राइट दोनों में उनको मिडिल में रखेंगे, जो सिर्फ लेफ्ट में उसको लेफ्ट में रखेंगे, जो राइट में उनको राइट में रखेंगे, और जो एट्रीब्यूट इन फंक्शनल डिपेंडेंसी में कहीं भी नहीं दिया उसको भी हम कहाँ रखेंगे, लेफ्ट में। ए के लिए चेक करते हैं, ए हमारा यहाँ से देखो इस फंक्शनल डिपेंडेंसी वो लेफ्ट में आया है, इसमें राइट में, बस दोनों तरफ है तो उसको बीच में रखेंगे एंड कोमा लगा देंगे। बी यहाँ पर लेफ्ट में है, बी वहाँ पर राइट में है, सी राइट में, सी लेफ्ट में, डी यहाँ पर राइट में है, यहाँ लेफ्ट में है, तो सभी के सभी क्या ये हमारे मिडल में आ गए। मैंने बताया था कि पेयरिंग हमने, हमें कहाँ चेक करना है, लेफ्ट में। लेफ्ट में तो कुछ नहीं है। जब मैंने उसके बाद मैंने कहा था कि अगर लेफ्ट में कोई Candidate की ना बने, यानी कि अगर कोई एट्रीब्यूट होता बट फिर भी वो एट्रीब्यूट Candidate की ना बन पाता, हम क्या करते उसके को उसकी पेयरिंग करते। पहले यहाँ पे जो एट्रीब्यूट उसके ए के साथ चेक करते क्लोजर निकाल के, फिर उसको बी के साथ चेक करते, फिर सी के साथ। तो यहाँ पे कुछ नहीं है तो हम फाइव मान सकते हैं। तो पहले क्या करेंगे हम नल को ए के साथ में, तो क्या बनेगा सिंपल ए। तो हम ए के लिए चेक करेंगे क्या कहीं पर क्या ए हमारी Candidate की बन पा रही है कि नहीं, इसको क्लोजर निकालेंगे। तो ए में खुद तो आएगा ही ए, और और ये क्या है, ए में कोई भी एट्रीब्यूट नहीं आ रहा क्लोजर में, तो ये नहीं बनेगा। बी का हम एट्रीब्यूट चेक करेंगे, क्लोजर एट्रीब्यूट, बी के लिए सिर्फ बी है, वो भी नहीं बन पा रहा। सी, सी में सी आ रहा है और ए आ रहा है बट और कुछ नहीं आ रहा, तो ये भी नहीं है। डी में डी आ रहा है और बी आ रहा है और कुछ नहीं आ रहा। तो क्या है हमारा ए, तो हमारा single A B C D तो Candidate की नहीं बन पाई। अब हम क्या करेंगे, अब हम करेंगे पेयरिंग। पेयरिंग कैसे करेंगे, ए का बी के साथ चेक करते हैं, ए बी क्लोजर निकालते हैं, ए बी तो आ ही जाएगा, ए बी से क्या आ गया सी डी, तो यस ए बी हमारा Candidate की है क्योंकि सारे के सारे एट्रीब्यूट रिलेशन में थे, क्लोजर में आ चुके हैं। फिर हम क्या करेंगे, ए सी के साथ चेक कर लेते हैं, ए सी तो आ ही गए, सी से ए आ गया एंड, uh, बस यही है, और तो इसमें नहीं आ रहा, तो ये हमारी Candidate की नहीं बनेगी। ए डी के साथ चेक कर लेते हैं, ए और डी तो आ ही गई, डी बी को लेकर आया, ए बी और किसको लेकर आए, सी को, तो ये भी हमारी Candidate की है। चेक कर लेते हैं अब ए डी, अब क्या करेंगे, ए बी हो गया, अब बी सी चेक कर लेते हैं, B C plus B C तो आएगा ही, सी किसको ले आया, ए को ले आया, ए बी किसको ले आया, डी को, तो ये भी हमारी हो गई। फिर हम क्या कर लेते हैं चेक, बी डी चेक कर लेते हैं, बी डी तो आएगा ही, बी डी, डी बी को ले आया, ए बी नहीं, तो ये Candidate की नहीं बनेगी। अब क्या चेक करते हैं, अब हम सी डी चेक कर लेते हैं, बी डी हो गया, बी सी हो गया, अब हम सी डी चेक कर लेते हैं, इसमें सी डी तो आएगा ही, सी किसको लेके आया, ए को, डी किसको लेके आ रहा है, बी को, तो ये भी, तो हमारे पास कितनी Candidate की बन गई यहाँ पर, चार, ए बी बन गई, ए डी बन गई, बी सी बन गई एंड सी डी। इनको हम लिख लेते हैं आराम से। तो Candidate की हमारी कितनी बन गई, एक तो ए बी है, एक हमारी ए डी Candidate की है, एक हमारी बी सी है और सी डी। तो ये हमारी क्या है, सारी की सारी Candidate की है। अब देखो, अब प्राइम और नॉन प्राइम को हम डिफर करते हैं, डिफरेंस उनको कर लेते हैं। जो Candidate की में पार्टिसिपेट करेंगे वो प्राइम होंगे और जो बाकी बच गए रिमेनिंग एट्रीब्यूट वो नॉन प्राइम होंगे। यहाँ पे देख पा रहे हो सारे के सारे एट्रीब्यूट हमारे किसी ना किसी की में क्या कर रहे हैं, पार्टिसिपेट कर रहे हैं। तो सारे के सारे एट्रीब्यूट हमारे प्राइम हो गए, नॉन प्राइम हमारा एक भी नहीं है। तो ठीक है, हमारे पास डेटा आ गया है, हम चेक कर लेते हैं Functional Dependency की क्या ये रिलेशन 3NF में या BCNF में। 3NF के लिए उन तीन कंडीशन में से कोई भी हो जाए, BCNF सिर्फ दो कंडीशन के लिए होगा। सबसे पहली कंडीशन थी x गोज टू ए के लिए, थोड़ा रिकॉल कीजिए, नोटबुक में चेक कीजिए आप। वो कह रहा था कि A is a, x goes to A is a trivial, यानी कि ए सबसेट होगा एक्स का। क्या C D is a subset of A B? No, तो पहली कंडीशन तो नहीं हुई। सेकंड कंडीशन क्या थी, एक्स हमारा सुपर की होना चाहिए था, तो ए बी हमारा सुपर की है, अगर ए बी Candidate की है तो ए बी सुपर की भी होगा। Every Candidate key is a super key. तो देखो ऊपर वाली दो कंडीशन ट्रू हो गई, यानी कि ये BCNF में आ गया। ठीक है, हम ये चेक कर रहे हैं क्या ये BCNF में है या 3NF में है। ओके, अगर BCNF है तो वो 3NF भी होगी। तो हम चेक कर रहे हैं क्या ये 3NF है या BCNF है। ओके, तो ये Functional Dependency, सिर्फ ये Functional Dependency BCNF में, बाकी अभी बाकी रह गई है, अभी हम करेंगे उसको। C goes to A check करते हैं क्या ये ट्रिवियल है, नहीं। दूसरी condition C is a super key, C is not a super key, जब क्योंकि हमने सी एट्रीब्यूट निकाला था तो सी एट्रीब्यूट से हमारा सी और ए सिर्फ यही आया था। सुपर की के लिए हमें क्या चाहिए होते हैं, सभी के सभी एट्रीब्यूट चाहिए होते हैं रिलेशन के। तो C is not a super key. तो ध्यान दीजिए ऊपर वाली दोनों कंडीशन हमारी फॉल्स हो गई है, बची last third condition. Third condition क्या कहता है, A is a prime attribute. तो यहाँ पर A, A is a prime attribute, yes, A is a participating in the candidate key. So ये थर्ड कंडीशन ट्रू है, बट थर्ड कंडीशन कौन था, सिर्फ 3NF के लिए। तो ये कंडीशन ये कहाँ चली गई हमारी 3NF में। अब ये फिर से चेक करते हैं, एक्स गोज टू ए के साथ कंपेयर करेंगे, क्या ये ट्रिवियल है, no, B is not a subset of D. Then is D is a super key, no, D is not a super key, we already find it. जब हमने डी क्लोजर निकाला था तो डी में सिर्फ डी और बी ही एट्रीब्यूट आए, आए गए थे, लेकिन पूरे एट्रीब्यूट नहीं आए थे, तो D is not a super key. तो ये ऊपर वाले दो कंडीशन फॉल्स हो गया, यानी BCNF में नहीं है। अब हम चेक करेंगे ये 3NF में है। 3NF के लिए क्या था, A is a prime attribute. क्या बी यहाँ पर प्राइम एट्रीब्यूट है? यस, बी यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है, तो B is a prime attribute. तो ये कहाँ पे हो गई हमारी 3NF में, ठीक है। तो इस डिपेंड इस एफ डी की वजह से ये हमारी BCNF में सिर्फ यही फंक्शनल डिपेंडेंसी ऐसी थी जो BCNF में सेटिस्फाई कर रही थी, बाकी दो जो दो एफ डीज थी वो कंडीशन सेटिस्फाई नहीं कर रही थी, वो थर्ड कंडीशन सेटिस्फाई कर रही थी जो सिर्फ 3NF अलाउ करता था। BCNF is restriction version of 3NF। तो यही था, बिल्कुल सिंपल था, सिर्फ आपको तीन कंडीशन ध्यान देनी है। सबसे पहले ट्रिवियल चेक करना है कि is it a trivial functional dependency और नॉट। सेकंड में क्या चेक करना है आपको कि क्या हमारा एक्स जो डिपेंडेंट है वो सुपर की है, और थर्ड कंडीशन क्या है, क्या ए हमारा प्राइम एट्रीब्यूट है, और BCNF सिर्फ थर्ड कंडीशन को अलाउ नहीं करेगा। तो सिर्फ यही था हमारे नॉर्मल फॉर्म्स में। और जब पूछ ली, पूछ ली जाए कि एडिक्वेट, सबसे एडिक्वेट यानी कि सबसे अप्रोप्रिएट, मैंने कहा ना नॉर्मल फॉर्म से बहुत ऊपर जा, ऊपर तक जा सकती है, तो अगर पूछे कि अप्रोप्रिएट, अगर जनरली बात करें तो अप्रोप्रिएट normalform कौन सी रहेगी हमारी, Third normalform हमारी अप्रोप्रिएट normalform रहेगी। तो ये ध्यान रखना। कोई भी अगर सजेशंस हो किसी और टॉपिक से वीडियो चाहते हैं तो आप प्लीज़ कमेंट ज़रूर कीजिएगा। किसी भी पॉजिटिव और नेगेटिव फीडबैक के लिए आप कमेंट कर सकते हैं। Thank you.